हेलो एवरिवन जैसे कि अमने डिसाइट किया था कि जो अभी कुश्यल समय चल रहा है दिर इन दिस सिच्वेशन एट लिस्ट आप लोग अपने अपने घरों में होंगे या होस्टल्स में नहीं होंगे जहां भी होंगे लेट उस डिसाइट कि क्यों नहीं दिन में एक बार इंटरेक्ट करें जो अपने सिलेबस में दी हुई चीजे हैं या फिर जो बची हुई है तो आई थाट अबाउट डैट कि जैसे कल मैं आपको सेंड किया था कूपी पको रसायन के बारे में जो कि आपके जिस जारणा और मोर्चना के बारे में हम क्लास में पढ़ने वाले भी थे तो उसे कूपी पको रसायन को लेके आगे बढ़ते हैं मैं मुझे लगता है या मैं मान के चल रहूं कि मैंने जो नोट्स स्टेडी मेटिलस आपको कल सेंड किये थे आपने उसे पढ़ा है देखा है और कुछ उसक कूपी पको रसायन कोशिश मेरी यही है कि ग्रूस में आप सभी लोग जुड़े हुए है तो उसको आप एटलिस रिट करें समझें लेक्चर्स को कुछ कन्फीजन डाउट होते हैं तो आप नोड़ बूक में कोश्चन्स लिख के आप सेंड कर सकते हैं नेधर दन राइट कूपी पको रसायन पहले बात किये हुए कूपी पको रसायन मिन्स कूपी मतलब काच की कूपी अबॉर्टल वीचिस अपर पोड़ इस दे नेरो और जिसका उसमें पाक किया जो है तो उसके साथ एक सब्सक्त हट बात कोफी में पाक करके बनाई ही कूपी ज़े खं़ पकियाए तो यह जराव्याधी विद्वन्स हम भेसेजम तद जो जराव्याधी का जो नाश करता है जो आउशद उसे हम रसायन कहते है इसे वंडर्फूल मर्करियल प्रिपरिशन्स मेंली इस प्रिपेरड वाइदा पारदयन गंधक का शोथित पारदयन गंधक बहुत से मल्टीपल तो आपके स्लिवर से कॉड़न लिए हम सबसे पहले वर्णन में बात करूं कि इस घंत में आया है तो रस प्रकास सुधाकर नहीं से जिसके लिखाग ये शुधर भट्ट जी है उस पे उदिया भासकर रस के नाम से आया है कूपी पोग रसायन का सरफ वर्णन ये उदिया पुद्या भासकर रस नहीं बेट दी अधर नेम आउफ रस सिंदूर तो फर्स्ट जो ग्रंत है जहां कूपी पोग रसायन का हमें नाम मिलते डैट इस रस प्रकास सुधाकर डैट इस ऑथर अधर भूक इस ये शुधर भट्ट बाइद नेम आप उदिया भासकर रस उसके बाद से परबणही चलनी लगती है कूपी पोग रसायन के बारे में। गूपी पोग रसायन में बेसीकरी हम देखे तो थ्री कमपोनेंट्स होते हैं सबसक्र पहले जो बात हमने आपको समझाई थी कि मड़ इसमेर इसमें कपड़े होते हैं कॉटन के क्लोथ होते हैं मिटी से हम उसको रेप करते हैं इसी बॉटल को ग्लास को और उसके अंदर कुछ पाक करके मेडिसिन बनाई जाती है विद दे हेल्प आफ कजली कजली की परिभाशा आप लोगो सब पता है मैं मानके चल रहा हूँ कजली के final test क्या है या आप लोगों को मानके चल रहा हूँ अब basically इसमें त्रीन चीज होती है पूर्व कर्म प्रधान कर्म इवन पश्चाथ कर्म अब किसी भी manufacturing process में जाने के लिए हमें तीनी स्टेच जलते हैं पूरुकरम को हम प्री-Operating Process भी कह सकते हैं प्रधान कर्म को main operating process भी सकते पश्यात कर्म को हम post operating process भी कह सकते हैं तो today I am discuss about the poor work karma पूरुकरम को पीपा को रसायन के लिए हमें रवन हमें किन आशक्ता पड़ते हैं जो main operating process अशक्ता पढ़े हैं सबसे पहले आपको ध्यान और आशक्ता होना चाहिए कलेक्शन एड ऑथेंटिकेशन आफ रॉम मट्रीला यूज्ट पॉर्डे मैनुफेक्ट्ट्रिंग आफ एनी कुपी पको रसायन मेडिसिन मतलब संग्रहंट करना या मुस्कौफिकेट करना सबसे पहला तो जैसे पर्टिकुलर आप जैसे अभी है तो हम कॉमन प्रोसेस बात करें आगे आप रस सिंदूर पढ़ोगे आगे आप मकड ध़च पढ़ोगे समीर पनक पढ़ोगे ये भ क्लेक्शन ऑजे इंपोर्टन चीजिक्ण है अगर हम इनकेस में एक एक ऐग्जामपल लेकर चल परा हूं आज के लिए डैट एस रस सिंदूर रस सिंदूर की निर्माड में जो समान निक्रम है वो कहता है कि समान भाग पारत लिना है और शब्रगंध रहना है रस सिंदू of कूपिपकी रसाय और आपको इसकया करना पड़ेगा पारत का शोधन करना पड़ेगा है जोधित पारत को शोधित पारट को अम्हें करना पड़ेगा जिसते निर्मान करेंगे आप तो प्री एंपोरेटिंग तो फिर से अब आपको मेन परेटिंग प्रोसेस के लिए पाक करना है तो अब किसे फीजय आपको और शक्ता पढ़ेगी सब से पहले ग्लास बॉटल की ठीक है अच्छी सी सी कहते हैं जिसे हम मैं दियर फ्रेंड्स कभी भी भी इसको बीर बॉटल कहके आप समुरीत मत करना अच्छी सी सी क्या होती है नेरो होता है उसका अपर पॉर्शन नीचे ब्रॉडर होता है इस एक बॉटल को सबसे पहले अंदर से साफ करना है स्मयल तो नहीं आरी अलकोहल की वो देखना है हमें उसको सुखाना है सुखाने के बाद सेक्ड़ मोश्ट इंपरटेंट फिंग जो कूपी पर पॉर्शन में कूपी में आप अपनी ओशदियों को क्या करते हैं पाग करते हैं तो कूपी को हमें इस लायक बनाना है ताकि वो जादा टेंपरेचर भी सहन कर सके उसके लिए क्या करेंगे आप कपड मिट्टी करेंगे मड़ इसमें अट क्लोथ लेंगे आप जनरली मैक्जिमम कूपी पकूर असायन के साथ बार कपड मिट्टी करने कहा गया सेवन टाइम्स रैप्ड कपड मिट्टी कैसे करते हैं प्रैक्टिकल्स में हम देखेंगे वो बट चौट में बताओं लेते हैं वो उसके साइच के बटल के साइच का हम कॉटन लेते हैं मुलताने मिट्टी में डीप करता है और इस पे रैप करते हैं एक बार की आप फिरधूप में सुखा है दो बार की आप फिरधूप में सुखा है ऐसे हम साथ बार करते हैं तो अब साथ बार सुखने बाद आपकी कूपी भी रेडी है पाक के लिए अब तीसरे क्या और शक्ता पड़ेगी आपको इंधन की मिन्स बालुका यंद्र की अगर आप ट्रेडिशनल मेथड आप फिटिंग से जा रहा है तो मुझे मैं जामान के समझ रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टन चीज है कोपी परको रसायन के बीच बीच में कुछ परिच्छाएं होती है जिसको हमें देखनी पड़ती कि हमारा प्रोड़क्ट सही तरीके से बन रहा है या नहीं बन रहा है या फिर उस प्रोडक्ट सही तरह से बनने आगे तो हमें डीसे उसमें हमें आइरन रॉट की आउशकता पढ़ती है जिसको हम शलाका कहते है आइरन रॉट तो दो टाइप की आउशकता पढ़ती है जिसको जो ठंडी होती दूसरा उस्ट शलाका में जब हम कुपी पकुर असायंस का निर्मान करेंगे तो हमें उस्ट शलाका की आउशकता पढ़ती है आपके पास शलाका उस्ट शलाका रहना चाहिए प्रोसीजर स्टार्ट को ठीके बताएंगी क्या का मैं आगे बताएंगे अब आपके दो चीज होगी शिष सलाका है उष्ट सलाका हो गई आप अड़ सेम टाइम थर्ड आपकी मोस्ट इंपोर्टन चीज है जो इसी क्रम में आती है आपकी वह कॉर्किंग जिसे क्या हो तक कुपी पॉख रसायन में इसे मैं हमेशा आपको पहले भी बता चुपा हू जो फाइनल प्रोड़क्ट है कहां मिलेगा आपको नेक में मिलेगा जनरली नेक में मिलेगा जैसे मैं रसिंदूर के एक्जामपल ले रहा हूं नेक पे मिलता है तो एड़ दी सेम टाइम जब प्रोड़क्ट फॉर्मिशन हो जाता है तो हम उपर से उसको कॉर्क करते जनरली जो कूपी है उसमें फाइनल प्रोड़क्ट हमें कहां कहां मिलेगा फाइनल प्रोड़क्ट जैसे मैंने कहा कूपी के नेक में मिलेगा पहला कूपी के बॉटम में मिलेगा दूसरा यह दोनों में मिलेगा उपर भी और नीचे भी मैक्जियम कंडिशन में जनरली य मलसिंदूर, यह हमेशा नैक में मिलते हैं, याने इसको हम कंठस्त कहते हैं, कंठस्त, ठीक है, तलस्त याने क्या हुआ, बॉटम में मिला, उसका बेश्ट एक्जामपल है, समीर पननक रस, कंठस्त, तलस्त, सौरी, कंठस्त, रसिंदूर, मकर्धवच, एंड मलसिंदूर, त अभ्य आपको क्या करो किम आपको क्या पता है मारे कंठस में क्या मिलेगा रसंदूर मल संदूर मक्ड़ है फाइनल प्रोड़क्ट्टि थी बात कर में हैą तो इतने basic components use होती है कोपी पक पुरसायन के pre operating processes के लिए इंधन की तैयारी करना शुद्ध पारत गंध की तैयारी करना कजली निर्मान करना शलाका ready करना कॉर्किंग की ready करना इतने सारी चीजे आपकी process at a time complete हो जाती है तब हम main operating process में जाते हैं जिसको हम actual में कूपी पक पुरसायन का औशद निर्मान कहते हैं आज दस मिनिट का class है पंदर मिनिट का class रखा गया है आप लोगों के लिए इस पे आप चाहिए फिर से पाराद शोदन का पढ़िए कजली पढ़िए जो आज के बारे में बतायागे हैं उस जो नोट डाले गे हैं उसके बारे में थोड़ा read की जी अना further will be process for the main operating process जो की बहुत important operating process है मैं चाहूंगा कि आप लोग next lectures में जरूर इसका सुरिय नहीं होगा तो main operating process के दो lectures लोगा short में 10 to 15 minutes के जिसमें आपको हम अगनी के पाक क्रम के बारे में बताएंगे कौन से लक्षन कब मिलते हैं यह बताएंगे क्योंकि वह बहुत important process है and that entirely process also used for the preparation of other two people for sand formation so temperature of heating important there temperature of duration important there and what are the difference science और जो लक्षन समें मिलेंगे तर ता है उसके बारे में हम discuss करेंगे next class good day